दोस्तों, अगर आप भी वेंकटेश अय्यर को ताबड़तोड़ बल्लेबाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, 13 अक्टूबर दूसरे क्वालिफायर मुकाबले में कोलकाता की टीम ने शानदार खेल का प्रदर्शन करते हुए दिल्ली को एक करारी शिकस्त का स्वाद चखाया। कोलकाता की ओर से सबसे शानदार खेल का प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी रहे वेंकटेश अय्यर, जिन्होंने तूफानी पारी खेलते हुए अपनी टीम को इस मुकाबले में एक शानदार जीत हासिल कराई। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको वेंकटेश अय्यर की पूरी बल्लेबाजी के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, क्या वेंकटेश अय्यर को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम में जगह देनी चाहिए या नहीं? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, इस मुकाबले में कोलकाता के कप्तान ओइन मॉर्गन ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया, जो कि उनका ये फैसला कुछ हद तक साबित होता हुआ भी नजर आया, क्योंकि इस मुकाबले में कोलकाता के गेंदबाजों ने शानदार अंदाज में गेंदबाजी का प्रदर्शन किया। दोस्तों, बता दें, दिल्ली को पृथ्वी शाह ने अच्छी शुरुआत जरूर दिलाई, लेकिन वो ज्यादा देर तक क्रीज पर नहीं टिक पाए। पांचवें ओवर की पहली बॉल पर वरुण चक्रवर्ती ने उन्हें चलता किया। सत्रह गेंदों में उन्होंने अठारह रन बनाए, जिसमें दो चौके और एक छक्का शामिल था। पृथ्वी चक्रवर्ती की शानदार बॉल पर एलबीडब्ल्यू हुए, जबकि टीम का स्कोर बत्तीस रन था। इसके बाद मार्कस स्टोइनिस और shikhar dhawan ने कुछ हद तक दिल्ली की पारी को संभालने की कोशिश की और वो धीमी गति से बल्लेबाजी करते हुए शुरुआती दस ओवर में टीम का स्कोर पैंसठ तक ले जा सके। दोस्तों, अब इन दोनों बल्लेबाजों पर काफी ज्यादा दबाव पड़ता हुआ नजर आ रहा था, जिसकी वजह से मार्कस स्टोइनिस शिवम मावी की आग उगलती हुई गेंद पर क्लीन बोल्ड होकर अपना विकेट गंवा दिया और वो तेईस गेंदों में अट्ठारह रनों की धीमी गति की पारी खेलकर पवेलियन की ओर चलते बने। लेकिन दिल्ली को सबसे बड़ा झटका लगा पंद्रहवें ओवर की पहली ही बॉल पर वरुण चक्रवर्ती ने दूसरा शिकार किया। ओपनिंग करने आए shikhar dhawan को बैकवर्ड पॉइंट में आगे की ओर छलांग लगाते हुए शाकिब ने शानदार अंदाज में लपका। उनतालीस गेंदों में छत्तीस रन की पारी खत्म हुई। यहां से दिल्ली के लिए किसी बल्लेबाज को तेज तरार पारी खेलनी होगी। दोस्तों, कोलकाता की कसी गेंदबाजी के आगे दिल्ली ने घुटने टेक दिए थे। रन बनाने के चक्कर में Rishabh pant आउट हो गए। सोलहवें ओवर की दूसरी बॉल में लॉकी फर्ग्यूसन के खिलाफ बड़ा शॉट लगाना चाहते थे, लेकिन ऑफ साइड के बाहर फेंकी गई शॉर्ट बॉल पर Rishabh pant के बल्ले का ऊपरी किनारा लगा। छह गेंद में छह रन की पारी अंत। इसके बाद दोस्तों शिमरॉन हेटमायर, श्रेयस अय्यर ने साथ मिलकर दिल्ली के टीम का स्कोर आगे बढ़ाया और आखिरी ओवर में श्रेयस अय्यर के एक चौके और एक छक्के के बूते दिल्ली ने पांच विकेट के नुकसान पर एक सौ पैंतीस रन बनाए। श्रेयस अय्यर सत्ताईस गेंदों में तीस रन बनाकर नाबाद लौटे। हेटमायर ने दस गेंद में सत्रह रन बनाए। shikhar dhawan ने सर्वाधिक छत्तीस रन का योगदान दिया। केकेआर के लिए वरुण चक्रवर्ती ने दो विकेट चटकाए। दोस्तों, एक सौ छत्तीस रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी कोलकाता के बल्लेबाजों ने शुरुआत से ही दिल्ली के गेंदबाजों को आड़े हाथों लेना शुरू कर दिया था। बता दें, पहले तो शुभमन गिल ने तो शानदार चौका जड़कर अपनी और अपनी टीम की पारी की शुरुआत की, लेकिन दोस्तों कोलकाता के दूसरे सलामी बल्लेबाज वेंकटेश अय्यर ने शुरुआत से ही दिल्ली के गेंदबाजों को आड़े हाथों लेना शुरू कर दिया, जब उन्होंने दूसरे ओवर में रविचंद्र अश्विन की गेंद पर एक शानदार छक्का जड़ा। वहीं चौथे ओवर में अक्षर पटेल की गेंद पर एक कमाल का शॉट खेलकर गेंद को हवाई यात्रा पर पहुंचा दिया। वेंकटेश अय्यर की बल्लेबाजी का तूफान तो इस मुकाबले में थमने का नाम ही नहीं ले रहा था, क्योंकि उन्होंने अपने सामने किसी भी गेंदबाज को बड़ा नहीं समझा। यहाँ तक कि उन्होंने दिल्ली के सबसे खतरनाक गेंदबाज रबाडा की भी जमकर पिटाई लगाई। उन्होंने पांचवें ओवर में रबाडा की तीसरी गेंद पर कदमों का इस्तेमाल करते हुए एक ऐसा गगनचुंबी छक्का मारा जिसके बाद तो गेंद सीधा मैदान के बाहर जा चुकी थी। वहीं इसके ठीक अगले ओवर में वेंकटेश ने आवेश खान की गेंद पर एक शानदार चौका जड़कर अपने इरादे साफ तौर पर दर्शा दिए कि वो इस मुकाबले में सिर्फ चौकों और छक्कों में ही दिल्ली के गेंदबाजों से बात करेंगे। इसके बाद दोस्तों वेंकटेश अय्यर ने एक बार फिर दसवें ओवर में अक्षर पटेल को अपना शिकार बनाते हुए उनकी गेंद पर एक ऐसा गगनचुंबी छक्का मारा जिसके बाद तो गेंद तारामंडल पर जा पहुंची। वेंकटेश अय्यर काफी ज्यादा खूंखार नजर आ रहे थे और वो किसी भी गेंदबाज को बख्शने के मूड में बिल्कुल भी नहीं लग रहे थे। उन्होंने तो ग्यारहवें ओवर में एनरिक नॉर्कियो की गेंद पर एक जबरदस्त चौका जड़कर अपना अर्धशतक पूरा किया। जिस शानदार अंदाज में वेंकटेश अय्यर इस मुकाबले में बल्लेबाजी कर रहे थे उसे देखकर तो ऐसा ही लग रहा था कि वो इस मुकाबले में अपनी टीम को मुकाबला जिताकर ही वापस लौटेंगे। लेकिन दोस्तों तेरहवें ओवर में रबाडा की गेंद पर एक बड़ा शॉट लगाने के प्रयास में वेंकटेश अय्यर ने गेंद स्टीव स्मिथ के हाथों में थमा दी और वो इकतालीस गेंदों में पचपन रनों की शानदार पारी खेलकर पवेलियन की ओर चलते बने। लेकिन उन्हें इतनी शानदार पारी खेलकर अपनी टीम को मजबूत स्थिति में लाकर खड़ा कर दिया था, जिसके बाद तो इस मुकाबले में कोलकाता की जीत लगभग तय हो चुकी थी। दोस्तों आप सभी वेंकटेश अय्यर की इस शानदार बल्लेबाजी को दस में से कितने अंक देना चाहेंगे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।